आज मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरह इस पुरानी अनार कली को रियूज करके एक बहुत ब्यूटिफुल सा लहंगा क्रियेट कर सकते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा तो लहंगा क्रियेट करने के लिए सबसे पहले हम इसके उपर के पार्ट को अलग करेंगे यहां से और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपको किस तरह इसे लहंगे में क्रियेट करना है सो आप देख सकते हैं कि हमने इसके दोनों पार्ट को अलग-अलग कर लिया है अब यह जो निचे का पार्ट है जिससे हम लहंगा क्रियेट करने वाले हैं यहाँ पर इसके हम बेल्ट लगाएंगे और फिर यह हमारा लहंगा बिल्कुल रेडी हो जाएगा तो मैं आपको बेल्ट लगा कर बताती हूँ सो बेल्ट लगाने के लिए हम इसके अंदर जो लाइनिंग है उसका कपड़ा हम बेल्ट में यूज करेंगे तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपको किस तरह बेल्ट की कटिंग करनी है सो ब्लाउस के लाइनिंग में से हमने बैलट को निकाला है और इसकी छोड़ाई हमने दो इंच लिए अब हम इसको लहेंगे पर अटेश करेंगे सो हमने यह लहेंगा लिया और अब हम इस पर यह बैलट अटेश करेंगे तो मैं आपको बताती हूं की आपको किस तरह इसे रखना है आपको इस तरह से belt को लहेंगे के उपर रखना है और फिर यहां से आपको stitch करना है तो चलि हम belt की stitching कर लेते हैं तो हमारे stitching कंप्लीट हो चुकी है और हमारा belt बिल्कुल लग गया है मैं आपको दिखाती हूँ सो ये देखिए हमारा बेल्ट बिल्कुल प्रॉपरली लग चुका है और ये हमारा लेंगा बिल्कुल रेडी है सो गाइस आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपके लिए हेलफ फुल रहा है तो मेक शूर आप इसे लाइक शियर और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले